बैरोमीटर क्या होता है इससे हम वाइमंडली दाब अर्धात एटमॉस्थेरिक प्रेसर को कैसे माप सकते हैं ये आप लिखना है लिखो वाइमंडली दाब का मापन अर्धात एटमॉस्थेरिक प्रेसर को दो यंतरों द्वारा मापा जाता है उसके मापन बनाया गया है यह बनाने वाले कौन थे इसे बनाने वाले सरपुथम बघ्यानिक इवे लिश्टा हर्थाथ जिसका फेमस नाम जो है टॉरीस ऐली है इनको पिछेjuna वाले का दी का अगे और प्रम्पे का प्रमिë इनका बेज्ञानिक आम इबेगलिश्टा टॉरीस' इन्होंने सन 1643D में गाव मापी बक प्रेसर B कोई दाब मापी एक ही चीज होता है उसमें को उन्हें दाब के लिए मनों इक हो जा था है और यह काम क्या है इसे भारएल में अब देखो चित्र बनेगा जर कर दो खर कर एंद से बाने एग एगार में नड़का एगांचा घगना थार टतों दो लुब कर दो कि वाल कि युब का लुब कर दो छो बादे हैं कि नगकार कि युब कर दो दो Sw uda थोड़ा समझ लिए ये बैरोमीटर है इस बैरोमीटर में क्या है ये एक काच का ग्लास है पूरी तरीके से और इसके अंदर तरल कोई लिक्विड भरा हुआ है और ये एक काच का ग्लास है इस काच के ग्लास में पारा भरा हुआ है पहले देख लीजिए क्या है यहां तक हम बता चुके थे इनकी कोच किस ने किया था और किसलिए किया था, ठीक है, इसके बार लिखे हो, इसमें एक कांच की नली, ये कांच की नली है, ये कांच की नली पारे से पूरी तरीके से भर कर, इस कांच की नली को पारे से पूरी तरीके से भर देते हैं, ठीक है, पूरी तरीके से भर कर, इसके खुले मुह को, जो खु चाहे इसके उल्टा करके ऐसे डालते हैं तो आगे क्या लिखे हो कि और से भरे बीकर में दुगो ही जाती है जो इसके खुला हुआ हुआ है वो जो इस बीकर में पानी लिक्विट भरा हुआ है उसमें दुगो दिया जाता है चुकि पारे का निचला सिरा जो है वो वायू प्रबेस नहीं कर पाता है इसलिए नली के उपरी सिरे अर्थात उपर वाला भाग जो यहां वाला भाग है यह वाला भाग निर्वात रहता है अर्था बिंदु ए पर ताब जो होगा वो निर्वात के कारण सुनने हो जाता है फिर शेक बात समझेगा ये एक बीकर है इस बीकर में कुछ liquid भरा हुआ है लिकुट कुछ भी हो सकता है एक कांच का ग्लास लिया गया इस कांच के ग्लास में पारा भर दिया गया पारा भर कर इसको ऐसे उल्टा करके इसमें जो liquid भरा है उसमें ऐसे तुगो दिया गया जब इसको ऐसे तुगोएंगे तो पारा का कुछ हिस्सा जो इसमें भारा हुआ है इसके नीचे जो तरल है उसके पास आजाएगा और कुछ हिस्सा जो है जब नीचे चला जाएगा तो पूरा भारा हुआ जो पारा है वहाद उपर की तरफ कुछ खाली हो जाएगा जो उपर की तरफ खाली होगा अर्थाद जो बिंदु A था उसके उपर क्योंकि ये पूरी तरीके से ये जाम कर देगा मतलब इसमें वायू जो है वो प्रबेस नहीं कर पाएगा उस जगे जब वायू प्रबेस नहीं कर पाएगा तो उपर ही हिस्सा मतलब इतनी दूर वायू का नामू निसान नहीं बचेगा जब वायू नहीं होगा तो ये भाग क्या हो जाएगा निर्वात और निर्वात पर किसी का दाब नहीं लगता है अर्थाद जो बिंदु ए था बिंदु ए पर कोई दाब नहीं लगेगा इस समय क्योंकि ये भाग क्या है इस जगे पर कोई दाब नहीं लगेगा क्योंकि इस भाग पर ये भाग जो है निर्वात है ठीक है यही चीज लिखे हो अर्थात यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हो या बता सकते हैं कि जो P A बराबर 0 हो जाएगा मतलब बिंदू A पर जो दाब लग रहा है वो क्या हो गया है सुनने हो गया है इसके आगे लिखो बिंदू बीवा C समान तल पर है जब समान तल पर बिंदू बीवा C है तो यह क्या हो जाएगा P B बराबर P C मतलब बिंदू P और C पर जो प्रेसर लग रहा है वो समा रहेगा क्योंकि तल देखो यह भी इसी तल पर है इसी तल पर मतलब समान तल पर समान तल पर मतलब यहां तक ही पानी इसमें भरा हुआ था इसमें भारा कहा तक भरा होता है यहां पर भरा हुआ था यहां पर उपरी अस्थान यह निर्वात था इसलिए इसमें जो प्रेसर लग रहा है बिल्कुल 0 लग रहा है, मतलब pressure नाम का कोई चीज है नहीं, क्योंकि वहाँ पर y पहुंची नहीं पा रहा है, y पहुंचेगा तभी pressure लगेगा जब y पहुंची नहीं पा रहा है, pressure कहां से, लेकिन जो बिंदु B है और बिंदु C है, ये बिंदु B और C एक ही तल पर है, की वहाँ पर वायुताब पी नाट के बराबर है बिंदु पी और सी ये एक समान तल पर है जब बिंदु पी और सी एक समान तल पर है ति इस पर जो प्रेशर लगेगा वो समान रूप से लगेगा वो समान रूप से लगने वाला प्रेशर माल लेते हैं कि ये जो है बिंदु P nat के बराबर अर्थाद ऐसे भी लिख सकते हैं कि P nat बराबर PB बराबर PC ठीक है? इसके बराबर यह हो जाएगा अगर माल लेते हैं इसका हम derivation लगाएं इसको P A से H गहराई पर है देखे, जो बिंदू P है वो A से कितनी गहराई पर है? H मतलब बिंदू A यहाँ पर है, B यहाँ पर है इन दोनों का जो distance था, height थी, वो कितनी है? H है, ठीक है, H गहराई पर है P बराबर क्या हो जाएगा? P B बराबर, P A, योंकि इसका भी दाब इस पर लगेगा P B का अगरमान निकालना है, तो P A इसका दाब और जो Rho G H इस पर घंद तो लग रहा था इतने उजाई पर है, कल फार्मूला निकलोए गया था Rho G H, तो P B बराबर क्या हो जाएगा? P A प्लस Rho G H देखों, यहाँ पर लिखवाया गया है, कि जो P B और P C को हम ऐसे लिख सकते हैं, कि उसका वाई मंडली ता पीनाड होगा मतलब उस P B और P C का मान बराबर है, अथा पीनाड बराबर P B बराबर P C ऐसे हो सकता है कि नहीं? जब बराबर है, जब समान प्रेसर हर जगें लग रहा है, इन दोनों के जगें पर हम नाम लिखेंगें, उसको बता सकते हैं, कि इन दोनों के जगें पर पीनाड बोलोगा है, ठीक है? यहां पर देख़ा यह बहुँते हैं आगर मान लेते हैं कि मान अब आप जो है he guarai पर है जो का मान है वह he guarai पर मतलब नीचे है कुछ he guarai पर है इसका जो मान निकल कर आएगा क्योंकि हम निकाल किस पर रहे हैं b b नीचे है b ब्राबर कितना थेक तो pa के बराबर होगा pa से नीचे है प्लस इसकी जो मान निकल कराता है rho g यह जो कल निकलवाये थे वह कितना है rho g h अब ये दोनों मतलब इसकी जगें पर हम क्या लिज सकते हैं p b की जगें पर रोनाट लिख सकते हैं क्योंकि ये निर्वात है और निर्वाद पर इसका दाब PA बराबर क्या हो जाएगा, सुने, अच्छा, एक इस्टेफ हम बूल गये थे इसकी जगे पर हम लिख सकते हैं, रो नाट की नहीं रो नाट बराबर, PA की जगे पर क्या लिख सकते हैं, 0 प्लस, रो जी, पी नाट बराबर क्या हो जाएगा, रो जी, एक इस्टेफ भूल गये थे, वह इस्टेफ, अब हो गया प्रूफ, बस, डाउट खतम, यह आपका बैरो मीटर आज खतम हो गया है, कल मैनो मीटर पढ़ाएंगे, ठीक है, कल मैनो मीटर वाला टॉपिक चलेगा, अरभा आपका थोबाएंगे, वाला नी, ताहिए थे लिया हो गया हो, जी जा ग्लावणे टीव